Good morning to all. आज की जो वीडियो वो है प्रेडिक्शन की वीडियो। तो जो बच्चे 29 ऑफ जुलाई को ielts का एग्ज़ाम देने वाले हैं, जहाँ जिन्होंने एग्ज़ाम फिल किया हुआ है या सोच रहे हैं एग्ज़ाम देने के लिए, वो प्लीज़ एग्ज़ाम देने से पहले ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है और आप बाकी वीडियोस का भी कंपैरिजन कर सकते हो। जो भी मैं प्रेडिक्ट करती हूँ एग्ज़ाम भी उसी के अकॉर्डिंग आता है। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं listening की। पार्ट वन की फिलअप्स आएंगे, वन वर्ड या फिर नंबर और लेवल आएगा उसका ईजी। नेक्स्ट हम बात करते हैं पार्ट टू की, शॉर्ट एमसीक्यूज प्लस मैप आएंगे, वन वर्ड होगा और लेवल जो आएगा वो होएगा ईजी टू मॉडरेट। नेक्स्ट जो होगा पार्ट थ्री, उसमें आएंगे चूज़ द करेक्ट ऑप्शन, यानी कि twenty one to thirty question आएंगे मॉडरेट लेवल के। नेक्स्ट अगर हम बात करें पार्ट फोर की, तो उसमें फिलअप्स आएंगे, वन वर्ड लिखना होगा, यानी कि जो स्पीड होएगी थोड़ी सी फास्ट हो सकती है पार्ट फोर की। तो ओवरऑल जो listening आएगी वो आएगी ईजी टू मॉडरेट लेवल की। नेक्स्ट हम बात करते हैं reading academic वालों के लिए। Passage one list of headings plus choose the correct options, level आएगा उसका ईजी। पैसेज टू की अगर हम बात करें तो answer the questions plus blanks आ सकते हैं, लेवल जो आएगा उसका मॉडरेट लेवल का आएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं पैसेज थ्री की। पैसेज थ्री में एमसीक्यूज आएंगे और जो समरी टाइप्स ब्लैंक्स होते हैं, नीचे ऑप्शंस दिए होते हैं, उसमें से फिल करना होगा आपको, लेवल आएगा उसका मॉडरेट। तो ओवरऑल जो reading आएगी वो आएगी मॉडरेट लेवल की। नेक्स्ट हम बात करते हैं जनरल वालों की reading. Passage one list of headings, yes no not given, level जो आएगा वो ईजी आएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं पैसेज टू, क्वेश्चन आंसर्स आएंगे, येस नो नॉट गिवन और ब्लैंक्स आएंगे, वन वर्ड लिखना होगा ब्लैंक्स में, लेवल जो आएगा पैसेज टू का वो आएगा ईजी टू मॉडरेट। नेक्स्ट हम बात करते हैं पैसेज थ्री की reading वालों के लिए। Answer the following plus yes no not given, level जो आएगा वो मॉडरेट लेवल आएगा, ओवरऑल reading मॉडरेट आएगी। academic वालों के लिए टास्क वन जो आपकी स्क्रीन पे दिए हुए हैं, प्रोसेस बार लाइन टेबल, इन चारों में से कोई ना कोई एक आपको मिलेगा। और जनरल वालों के लिए राइटिंग टास्क वन में फॉर्मल लेटर आ सकती है, तो मैं आपको सैम्पल्स भी दे दूंगी कौन-कौन से फॉर्मल लेटर्स होती हैं। टास्क टू होगा academic और जनरल दोनों के लिए। फर्स्ट है हेल्थ एंड चिल्ड्रन और सेकंड जो है वो है अकोमोडेशंस। नेक्स्ट जो है government and society, next science and technology, next है हिस्ट्री एंड कल्चर। ये आपने टॉपिक्स अच्छे से प्रिपेयर करने हैं, तो इन्हीं में से आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं, do the advantages outweigh the disadvantages, discuss both views and solutions and problems. So ये तीनों जो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में। तो थैंक यू।